बच्चों, आज मैं आप लोगों को एक बहुत ही उपयोगी चैप्टर Sadak Suraksha Upaay बताऊंगा। यह इतना उपयोगी है और इतना महत्वपूर्ण है, इसकी जानकारी हर बच्चों को होनी चाहिए। class6 में भी है, यही चीज़ सेवेंथ में भी बताई जाएगी, फिर यही चीज़ एट में भी बताई जाएगी, क्लास एट में। अर्थात आपके दिमाग में इस सड़क सुरक्षा के नियम को और क्या-क्या करना है इस तरह भर दिया जाएगा, ताकि जब आप बड़े हों, गाड़ी चलाएं, सड़कों पर चलें, अपना वाहन चलाएं या फिर पैदल यात्रा कर रहे हों, पैदल चल रहे हों सड़कों पर, तो आप सुरक्षित रह सकें। क्योंकि प्रति मिनट सैकड़ों दुर्घटनाएं हो रही हैं और प्रत्येक वर्ष लाखों लोगों की मृत्यु सड़क दुर्घटना में हो रही है। तो इसलिए सड़क पर यातायात संबंधी नियम का अगर हम पालन नहीं करेंगे तो निस्संदेह हम मौत के शिकार हो जाएंगे। और जीवन बहुत कीमती है, एक ही बार मिलता है। और जो व्यक्ति बहुत भाग्यवान होता है वही व्यक्ति मानव रूप में जन्म लेता है। तो जब आप जन्म ले लिए हैं मानव रूप में, तो जितनी आयु है, जो आयु आपने लेकर भगवान ने आपको दी है कि भाई आपको सौ साल तक जिंदा रहना है, तो सौ साल तक हम जिंदा रहें। हम क्यों अकाल मृत्यु, आकस्मिक मृत्यु को प्राप्त हों? सड़क पर चल रहे हो, साइकिल से चल रहे हो और गलत तरह से चले, आकर कार वाला धक्का मार दे, हम गिर जाएं। मान लीजिए कि अगर आपकी मृत्यु नहीं होती है दुर्घटना में और आप विकलांग हो गए तो और भी कष्ट है, अपाहिज होकर पूरा दिव्यांग होकर पूरे जिंदगी जीना पड़ेगा। कई दुर्घटनाएं ऐसी होती हैं कि मोटरसाइकिल पर पति पत्नी है, बच्चा है छोटा सा, गिर गया, विकलांग हो गया, अब दिव्यांग हो गए। कार में जा रहे हैं, धक्का लग गई, मृत्यु हो गई। गाड़ी खाई में गिर गई, पहाड़ पर जा रहे हैं, खाई में गाड़ी गिर गई, सैकड़ों लोग उस पर मर गए, हजारों लोग दुर्घटना के शिकार हो जाते हैं इस सड़क दुर्घटना में। तो इसका बचाव जरूरी है। तो आज हम लोग इसी चैप्टर को कि सड़क पर चलते वक्त कौन से उपाय करनी चाहिए जो जिससे आप सुरक्षित रहें, सड़क पर चलने के क्या-क्या नियम हैं, कौन-कौन से संकेतक चिन्ह हैं, कौन से आदेशात्मक चिन्ह है, कौन से सूचनात्मक चिन्ह है, इस पर हम लोग चर्चा करेंगे। सबसे पहले कुछ शब्दावलियां हैं जो प्रचलित शब्दावलियां हैं।
उसको अगर हम जान लें तो और स्पष्ट हो जाएगा। जैसे एक है जेब्रा क्रॉसिंग, एक है फुट ओवर ब्रिज, एक शब्द शब्दावली है सब वे, लिखा रहता है सब वे या भूतल मार्ग या जेब्रा क्रॉसिंग। क्या है, क्यों आखिर ये बनाया गया, इसको पहले समझें। जेब्रा क्रॉसिंग जो होता है, पहले हम लोग जेब्रा क्रॉसिंग के बारे में जानें। पैदल यात्रियों के द्वारा सुरक्षित सड़क पार करने हेतु zebra crossing, foot over bridge और सबवे तीनों बनाया जाता है। तो पहले हम लोग जेब्रा क्रॉसिंग के बारे में जानें। अब जैसे मान लीजिए कि आप, ये एक सड़क है, आप सड़क के इस किनारे हैं, अब आपको सड़क के इस किनारे जाना है और यहाँ पर गाड़ियां चल रही हैं। अब आप क्या करेंगे? हमारी आदत है कि हम हाथ देते हैं, रुको। तो जरूरी नहीं है कि आपके हाथ देने से पूरी की पूरी गाड़ी रुक जाए। अब ट्रैफिक पुलिस तो है नहीं, गाड़ी की स्पीड होती है, कोई साठ के स्पीड में आ रहा है, कोई सत्तर किलोमीटर प्रति घंटा का स्पीड है, किसी का अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा का स्पीड है। यह सड़क काफ़ी व्यस्त है। तो फिर होगा क्या कि आप इस वाहन से बच गए तो यह धक्का मार देगा, इस वाहन से बच गए तो यह धक्का मार देगा। यानी आपको यहाँ से यहाँ क्रॉस करने के दरमियान दुर्घटना की संभावना शत प्रतिशत है। कुछ गाड़ियां इधर से जा रही हैं, कुछ गाड़ियां उधर से आ रही हैं। क्योंकि भारत में लेफ्ट हैंड साइड, बाईं तरफ चलने का नियम है सड़क पर। जितने भी देश जो अंग्रेज के गुलाम थे, ब्रिटिशर्स के गुलाम थे, वहां पर बाईं तरफ चलने का ही नियम उन्होंने लागू किया था। तो हम सड़क पर अगर चलती, अगर ये सड़क है और ये बीच में एक लाइन है, यानी जाने का और आने का, तो हमको बाईं तरफ में जाना होगा और ये अपनी बाईं तरफ में आएगा। यही चलने का नियम है। बहुत से देशों में उल्टा है, जाने का दाहिने तरफ और आने का बाईं तरफ, इस तरह से। लेकिन भारत और जितने भी ब्रिटिश की कॉलोनी थी उसमें हम लोगों का बाईं तरफ चलने का नियम बना हुआ है। तो इन्हीं व्यस्त सड़कों को पार करने के लिए, सुरक्षित उनको इधर से उस पार ले जाने के लिए यही तीन व्यवस्था की जाती है, zebra crossing, foot over bridge और सबवे, भूतल मार्ग। अब देखें कि जेब्रा क्रॉसिंग क्या है। अब जब मुख्य सड़क पर नेशनल हाईवे हो या स्टेट हाईवे हो, जब आप चलते हैं तो देखते क्या है कि बीच-बीच में इस प्रकार की काली और काली तो सड़क है, उजली पट्टी बनाई जाती है जो समानांतर एक दूसरे की रेखाएं रहती है। इसकी समानांतर ये, इसकी समानांतर ये चौड़ी पट्टी बनाई जाती है ताकि जिसका, जिसकी रोशनी कम भी है वह भी इसको देख सके।
और ये इसका मतलब है कि आपको पैदल जब क्रॉस करना है तो आप इसी बीच से क्रॉस करें। और जेब्रा क्रॉसिंग से जब आप क्रॉस कीजिएगा तो इधर का जो वाहन जो इधर जा रहा है वह यहाँ रुक जाएगा और जो वाहन बाई तरफ़ से इधर से आ रहा है वह यहाँ रुक जाएगा। अब आपको हाथ देने की ज़रूरत नहीं है। उस जो वाहन चालक है उसको पहले ही सूचना मिल जाती है कि आगे जेब्रा क्रॉसिंग है और वो सतर्क हो जाता है और जब दूर से ही यह जेब्रा क्रॉसिंग उसको दिखता है, काला उजला पट्टी, और वो अपने वाहन का गति धीमा कर लेगा, स्पीड धीमा कर लेता है और आप सड़क सुरक्षा, सुरक्षित पार कर जाते हैं। विदेशों में क्या है, पटना में भी मैंने देखा है कहीं कहीं पर लागू किया गया है और भी शहरों में लागू किया गया होगा कि वहाँ पर जहाँ पर आपको जेब्रा क्रॉसिंग बना हुआ है, सड़क पार करना है, वहाँ पर एक पोल पर एक बटन लगा होता है और उसके बाद बत्ती लगी होती है, लाल बत्ती। तो जिसको जेब्रा क्रॉसिंग से सड़क पार करना है वह इस बटन को दबाएगा। तो जब बटन को दबाएगा उसके बाद यहाँ का सिग्नल लाल हो जाएगा, यानी आप अब रुक जाइए, यह व्यक्ति सड़क पार कर रहा है। और उसका एक समय निर्धारित है, जितनी चौड़ी सड़क है उस हिसाब से अगर आप सड़क मान लिया जाता है कि वृद्ध व्यक्ति भी उसको एक मिनट में पार कर जाएगा तो एक मिनट तक लाल रहेगा यह बत्ती और ट्रैफिक वाले उस लाल सिग्नल को देकर अपनी गाड़ी को रोक देंगे। फिर जैसे ही आप सड़क क्रॉस करेगा, समय इसका पूरा हो जाएगा एक मिनट, या यह हरा हो जाएगा, यानी अब चालू हो गया। फिर अगले व्यक्ति को फिर क्रॉस करना है तो फिर यहाँ पर इस बटन को दाब दीजिए और उसमें समय निर्धारित है, ऐसा नहीं कि हर समय आप दाबते रहिएगा तब तो ट्रैफिक ही पूरा बंद हो जाएगा। एक बार दब जाता है उसके बाद फिर पाँच मिनट के बाद ही दूसरा कोई दाब सकता है, फिर उसके बाद कोई दाब सकता है, ये एक समय निर्धारित है। तो इस तरह जेब्रा क्रॉसिंग से आप सड़क से इस पार से उस पार सुरक्षित पार कर सकते हैं और दुर्घटना की संभावना नगण्य रहती है। दूसरा है, जैसे देखिए यही यही है आपका, यहाँ पर यह व्यक्ति चूँकि सिग्नल नहीं था तो हाथ में लाल पट्टी लेके आगे आगे जा रहा है और लोगों को बता रहा है कि यहाँ पर रोकिए, यहाँ पर जेब्रा क्रॉसिंग है और ये नियमतः पार कर रहे हैं, चूँकि जेब्रा क्रॉसिंग से सड़क पार करना नियम बना हुआ है। और अगर सिग्नल रहता, जैसे यहाँ सिग्नल भी है तो यहाँ बटन दाबेगा तो यह लाल सिग्नल हो जाएगा यहाँ पर और ये गाड़ी रुक जाएगी।
दूसरा है फुट ओवर ब्रिज, यानी ये जो सड़क है, अब जेब्रा क्रॉसिंग में हर समय तो वही ट्रैफिक का ही प्रॉब्लम है, रोको गाड़ी रुक जाएगी फिर जाओ, तो इस यातायात अवरुद्ध न हो इसके लिए इस पार से उस पार के लिए एक पुल बना दी जाती है, जो सीढ़ी के द्वारा चढ़ते हैं, सड़क पार करके फिर सीढ़ी के द्वारा उतर जाते हैं, या इधर से चढ़े इधर उतर गए, दोनों तरफ आप आ जा सकते हैं। इस जेब्रा क्रॉसिंग से भी आप दोनों तरफ आ जा सकते हैं। यानी सड़क के ऊपर फुट ओवर ब्रिज बनता है। आपने देखा होगा अक्सर रेलवे लाइन के ऊपर बना होता है, जिसको कि हम लोग रेल ओवर ब्रिज कहते हैं, आरओबी। तो जो रेलवे लाइन, चूंकि रेल यात्रा अवरुद्ध न हो, रेल का आवागमन अवरुद्ध न हो, इसके लिए बनाया जाता है। तो यह पैदल यात्रियों के लिए फुट ओवर ब्रिज, यानी पैदल चलने के लिए यह ब्रिज बना होता है जो सड़कों पर होता है। तीसरा है सबवे, यानी सड़क है या सड़क है, अब इस पर जेब्रा क्रॉसिंग भी नहीं बनाया गया, पुल भी नहीं बनाया गया, चूंकि उस पर ज़्यादा खर्च आ जाता है। तो क्या किया जाए, तो इस ज़मीन को गड्ढा करके जहाँ पर सड़क है उसके नीचे उस पार गड्ढा करके नीचे नीचे सुरंग बनाया जाता है, ताकि सड़क भी रहे और उसके नीचे नीचे जाकर फिर उधर ऊपर निकल जाया जाता है। यानी इसके नीचे से जाया गए, सड़क क्रॉस किए, फिर ऊपर आ गए। इसको कहा गया सब वे, यानी नीचे का रास्ता, भूतल मार्ग। इससे भी यातायात अवरुद्ध नहीं हुआ और आप इस पार से उस पार हो गए, दुर्घटना की संभावना कम हो गई। तो इसलिए सड़क पार करते वक्त बच्चों आप लोगों को ध्यान रखना होगा कि अगर जेब्रा क्रॉसिंग है या फुट ओवर ब्रिज है या सबवे है, भले ही थोड़ी दूर पर हो, कोई ज़रूरी नहीं कि आप जहां क्रॉस करना चाहते हैं वहीं पर हो। सामने एक दुकान, हमको उस दुकान में जाना है तो हम यहीं पर क्रॉस करेंगे। हो सकता है कि वो कुछ दूरी पर हो, पचास मीटर सौ मीटर दूर हो, आपको वहाँ जाना है और फिर उसका प्रयोग करना है, चाहे वो फुट ओवर ब्रिज हो या सबवे हो या जेब्रा क्रॉसिंग हो। अपने नज़दीक के इन व्यवस्थाओं के पास पहुंचिए और तब सड़क क्रॉस कीजिए, अन्यथा दुर्घटना निश्चित है। अगर इसका प्रयोग करते हैं सुरक्षित रहिएगा। दूसरी शब्दावली है हेलमेट।
हेलमेट क्या है? आप देखते होइएगा कि जो दो चक्का चलाता है, दो मोटरसाइकिल या स्कूटर, उसके सर पर एक टोपी नुमा एक सॉलिड बना हुआ एक टोपी होता है। वो धातु का प्लास्टिक का बना होता है, कड़ा प्लास्टिक होता है, उसका होता है। वह कठोर होता है। वह दोपहिया चलाते वक्त इसका उपयोग किया जाता है, ताकि चूँकि वो तो दोपहिया है। जब मैं बहुत छोटा था, मैं सर्कस गया तो मैंने देखा कि वहाँ एक चक्का पर साइकिल चल रहा है। तो जब मैं बाहर निकला तो बहुत छोटा था, तो मुझे लगा कि जो दो चक्का पर भी साइकिल चला रहा है, यह भी सर्कस का कलाकार ही है। बैलेंस करना, संतुलन बनाकर चलना। और जब दो चक्का पर आप चल रहे हैं तो आप अगर धक्का लगती है तो गंभीर स्थिति हो जाती है, क्योंकि आप गिरिएगा तो सर के बल ही गिरते हैं आदमी। हाथ पैर में मान लीजिए हड्डी टूट गई तो बन सकता है, प्लास्टर हो जाएगा, खरोच वरोच आई तो इलाज हो जाएगा। लेकिन सर में अगर चोट लग गई, अगर ब्रेन क्षतिग्रस्त हो गया तो मृत्यु निश्चित है। तो सर को बचाने के लिए, चूँकि सर है बहुत उपयोगी, ये हमारा शरीर का अंग होता है, उसको बचाने के लिए इस टोपी का प्रयोग किया जाता है। चाहे आप मोटरसाइकिल चला रहे हो या साइकिल चला, साइकिल के लिए भी हेलमेट आता है जिसका प्रयोग किया जाता है। भारत में बहुत कम लोग इसका प्रयोग करते हैं, लेकिन साइकिल का विदेशों में साइकिल भी चलाना है तो आपको बिना हेलमेट का नहीं चलाना है। यह सिर में लगने वाली चोट से बचाता है। सड़क पर जितनी भी दुर्घटनाएं होती हैं दो चक्का वालों की, उसमें नब्बे प्रतिशत जो मौत होती है वो सिर पर चोट के कारण होती है। वो धक्का लगा, वो व्यक्ति गिर गया, सर में चोट लग गई और उसकी मृत्यु हो जाती है। इसलिए हेलमेट का प्रयोग अवश्य करें अगर दो दो चक्का वाला कोई गाड़ी चला रहे हैं तो। और यह हर समय आईएसआई मार्क होना चाहिए। मैंने एक स्टैंडर्ड बनाया गया, वो जो उस पर लेवल लगा होगा, यानी सरकार के द्वारा यह प्रमाणित किया गया कि यह हेलमेट आपके सर को बचा सकता है। ऐसा नहीं कि कोई सौ दो सौ रुपये का हेलमेट ले लिए कि पहले हेलमेट ही फट गया, उसके बाद सर फट गया, फायदा क्या हुआ? तो हेलमेट जो हो वो आईएसआई मार्क हो, इससे जो संभावना है वो अस्सी प्रतिशत कम हो जाती है, बहुत बचाता है।